Rapid growth of business, rapid growth मतलब जल्दी बढ़ाना है, एक्सपो मतलब जैसे ना एक्सपेंशन जल्दी जल्दी हो। उसमें एक बहुत अच्छा इंडिकेशन होता है, वो नारियल का एक उपाय, छोटा सा उपाय है, उसमें बहुत इंडिकेशन ये होता है, आपको वो दिखेगा। आपको करना ये है, आ, तीन आंखों वाला नारियल जो होता है, जो नॉर्मल नारियल आपको बाजार में मार्केट में मिलता है, वो एक नारियल लाना है। और नारियल का जो बाल होता है ना, जिस ओर तीन आंख है उस ओर ही सिर्फ बाल को साफ करना है, बाकी वाला पीछे वाला जो हिस्सा जिसमें बाल होते हैं वो रहना चाहिए, ठीक है। आपको एक छोटा सा कलश लेना है और कलश का जो मुहाना होगा उसमें नारियल अच्छे से अंदर की ओर बैठ जाए, फिक्स हो जाए, हिल हिले ना ज्यादा, ठीक है। तो कलश में आपको पानी भरना है। नारियल का जो छह तीन आंखों वाला जो हिस्सा है वो पानी में हल्का सा डुबा हुआ रहना चाहिए। रखने के बाद ऊपर से एक लाल कपड़े को बांधकर उसमें जो कलावा या मौली होता है उसको आप एक दो लपेटा डालकर उसमें एक गींठ लगा दें।
सर रिपीट कर दो प्लीज।
एक नारियल तीन आंखों वाला,
हाँ जी।
उसका साइज ऐसा होना चाहिए कि उसके साइज के बराबर एक कलश मिट्टी का लेना है। उसमें नारियल को आंखों को अंदर की ओर पानी में डुबा के रखना है, यानी कलश में पानी भर के रखो और नारियल जो है वो उसकी जो तीन आंखें वो पानी में टच होनी चाहिए। और उसको लाल कपड़े से लपेटना है। लाल कपड़े से लपेटने के बाद कपड़ा तो ऐसा रुका नहीं रहेगा ना, उसको बांधना पड़ेगा। उसको मौली से या कलावे से उसको बांध दो, एक गांठ या दो गांठ लगा के, दो राउंड लगाया, एक गांठ लगा दिया, ठीक है। और बस इस बात का ध्यान रखना कि थोड़ा थोड़ा पानी ना, जैसे कि दिन में या एक या दो दिन के अंतर ही अंतर, जो हिस्सा नारियल का ऊपर था जहां पर वो उसके बाल लगे हुए थे, वहां पे थोड़ा थोड़ा पानी का स्प्रे मिल जाए उसको, ताकि वहां से एक अंकुर निकल के आएगा नारियल का पौधा। करीब हफ्ता डेढ़ दो हफ्ते के बाद एक पौधा निकल के आएगा। वो पौधा अगर उसका जो ग्रीन वाला पोर्शन आपको दिख गया तो बस समझो कि आपकी बरकत चालू।
ठीक है, ये बहुत जैसे कहते हैं ना कि एक बच्चा जब होता है, जब लेडी प्रेग्नेंट होती है तो पहले के पाँच महीने बहुत सावधानी पूर्वक रहने के लिए बोला जाता है ना। तो ठीक इसी तरह इसमें भी ये अंकुर निकलने में सावधानी रखना है। वो एक बार निकल गया तो फिर वो वृक्ष बनेगा हंड्रेड परसेंट। तो आपको करना यह है, आपको उस कलश और नारियल को तो रोज धूप बत्ती जैसे नॉर्मल हम बाकी देवताओं की पूजा करते हैं उसकी भी पूजा करेंगे, ठीक है, धूप बत्ती रेगुलर दिखाएँगे। उसमें जिस दिन अंकुर निकल के आएगा, पौधा निकल गया, करीब करीब वो एक फुट या उससे थोड़ा सा कम, आधा फुट भी थोड़ा बाहर आ गया, तो आपको करना यह है कि वो नारियल लेना है कलश समेत, नारियल को किसी ऐसी जगह पे लगाना है जो जहाँ पर वो वृक्ष बन जाए, जैसे पार्क वगैरह में लगवा दिया, सोसाइटी का पार्क है वहाँ लगवा दिया, और उसको बड़े होने तक एक छोटा सा प्रोटेक्शन दे सको तो और भी अच्छा। तो वो पौधा जैसे जैसे वृक्ष बनेगा, ठीक है, नारियल को श्रीफल भी बोलते हैं, तो पौधा जैसे जैसे वृक्ष बनेगा वैसे वैसे आपकी खुद की तरक्की होगी, आपके business की तरक्की होगी। ये वाला काम साउथ इंडियंस बहुत करते हैं, बहुत, इसलिए साउथ इंडियंस इतने तरक्की करते हैं। जैसे ही वो, वो जैसे ही वो उसको डाल दिया, उसमें से वृक्ष पेड़ बनना चालू हो गया, फिर से नया लगाते हैं, कलश में डाल के सेम उसकी पूजा करते हैं। एक तरह से आप समझ लो कि हम जो है <laughs> पैसों के लिए बीज लगा रहे हैं और वो पैसों का पेड़ निकल रहा है और उसे और बड़ा कर रहे हैं हम नर्चर करके। केरल में नारियल के पेड़ को काटते नहीं है, उसको जड़ समेत ना शिफ्ट कर देते हैं। अगर जैसे सड़क बन रही हो, रोड बन रहा हो, बिल्डिंग बन रहा हो, तो वो लोग काटते नहीं है नारियल के पेड़ को, जड़ समेत जितना बड़ा उनका एरिया है, पेड़ का जितना बड़ा एरिया जड़ वाला रहेगा, वो समेत वहाँ से हटाकर कहीं और उसको शिफ्ट करते हैं। इतना मानते हैं नारियल के पेड़ को, बहुत ज्यादा श्रीफल है।
सर ये अपने यहाँ कहीं लगा सकते हैं या कॉमन जगह ही लगाना है?
एक्चुअली आप ऐसे जगह पे लगाइए ना, आप घर में लगाएँगे तो पेड़ बड़ा नहीं हो पाएगा ज्यादा।
सर फार्म हाउस है हमारा तो उस पे लगा दें क्या?
बिल्कुल जी, अरे फार्म हाउस में बहुत जगह है, जगह ही जगह है, कितने लगाने लगाओ,
हाँ।
और चार फार्म हाउस बन जाएँगे। <laughs>